FruitsandVegetables जो कि इतने अच्छे चीज़ है कि इसमें विटामिन्स रहते हैं, मिनरल्स रहते हैं, फाइटोन्यूट्रिएंट्स रहते हैं, इतने सारे बेनिफिट्स रहते हैं, लेकिन उसके साथ साथ हम लोगों को आजकल पिछले 10-20 साल में बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में Pesticides भी मिल रहा है। तो जब भी हम लोग हमारे पेशेंट्स को बोलते हैं कि आप लोग FruitsandVegetables खाइए, तो वो लोग यही बोलते हैं कि उसमें कितना ज़्यादा Pesticides आ रहा है, तो उससे कितना नुकसान हो रहा है हमारे लोग। तो इसका सोल्यूशन नॉर्मल कॉमन लोग क्या करते हैं कि एक रनिंग टैप में आ, पानी में आ, वो वॉश कर लेते हैं vegetables को। तो वो वॉश करने से ऑलमोस्ट 50% ऑफ Pesticides चले जाता है, लेकिन हम लोग को 50% इज़ नॉट इनफ, जो रह जाता है वो बहुत ज़्यादा नुकसान कर देता है। तो इसके लिए आजकल मार्केट में प्रोडक्ट्स अवेलेबल है vegetable fruits and vegetable wash. तो जब ये FruitsandVegetables वॉश को टेस्ट में रखा गया विथ कंपैरिजन टू वाटर, तो ये लोग ऑलमोस्ट सेम करे, ये कुछ ज़्यादा Pesticides को नहीं निकाल सके। ये क्लेम तो बहुत करते हैं कि 99% Pesticides को मार देंगे, लेकिन इसको जब ट्रायल किया गया इसका, तो ये भी और नॉर्मल वाटर के जितना ही Pesticides को निकालते हैं। तो इसका सोल्यूशन क्या होना चाहिए, फिर ऑल्टरनेटिव सोल्यूशन क्या है, ये आपके घर में ही है। ये जानने के लिए ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए। Thank you. तो मेजरली तीन टाइप ऑफ केमिकल यूज़ होते हैं फ्रूट्स के ऊपर। सबसे पहला केमिकल है ripening agent. Ripening agent मतलब बनाना या मैंगो को पकाने के लिए जो एजेंट यूज़ किया जाता है वो है कैल्शियम कार्बोनेट। कैल्शियम कार्बोनेट के अंदर लेड और आर्सेनिक होता है जो कि बहुत ही हार्मफुल होता है। सेकेंड काइंड ऑफ एजेंट जो यूज़ होता है वो है coatingagent. Coatingagent मतलब जो भी आप एप्पल के ऊपर वैक्स देखते हो और ग्रेप्स के ऊपर वाइट वाइट कलर का कोटिंग देखते हो, ये सब coatingagent बोलते हैं। ये इसलिए किया जाता है कि कहीं और से मंगा रहे हो FruitsandVegetables, कहीं इंपोर्ट कर रहे हो बाहर से, तो उसको फ्रेश रखने के लिए कोटिंग किया जाते हैं। तो इसका ऑल्टरनेटिव सोल्यूशन यही होगा कि आप जो भी यहाँ के लोकल लोकल अवेलेबल फ्रूट्स है वो वाले बेस्ट है आपके लिए। coatingagents दो तरीके के होते हैं, एक वैक्स होता है और एक डीपीए होता है। डीपीए जो है उसको कार्सिनोजन सस्पेक्ट किया गया है, इसीलिए हम लोग हमेशा अपने पेशेंट्स को कहते हैं कि सीजनल फ्रूट्स खाइए, जो भी वहाँ के लोकली अवेलेबल रहता है वो चीपर भी होते हैं, उस पर ये coatingagents भी नहीं डाले जाते हैं। When you compare apple with any local fruit, आप एप्पल के साथ एक गुआवा को कंपेयर कर लीजिए तो guava is best for us. Apple कहीं और से आता है, उसके न्यूट्रिएंट उतने रहने के बावजूद भी वो इतना हेल्पफुल नहीं होता हमारे लिए जितना एक गुआवा होता है। गुआवा मतलब जाम बोलते हैं और अमरूद बोलते हैं हिंदी में। एंड थर्ड जो एजेंट है जो कि मोस्ट पॉपुलर है वो है Pesticides. Pesticides को रिमूव करने का एक ऑल्टरनेटिव सोल्यूशन है है कि आप एक organicfruits vegetables बाई करें, लेकिन जब भी आप ऑर्गेनिक बाई करने जाते हैं वो आपको बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव दिखता है। अग-, अगर जिस जो एफर्ट कर सकते हैं ऑर्गेनिक, मैं तो कहता हूँ कि वो लोग सिर्फ ऑर्गेनिक ही यूज़ करें, क्योंकि देखिए इ-, ऐसा नहीं है कि पूरे pesticides क्लीन रहते हैं, उसमें थोड़े बहुत pesticides रहते हैं, लेकिन आगे जो मैं स्टेप्स बताऊँगा वो अगर ऑर्गेनिक पे भी फॉलो कर लिया आप तो एकदम क्लीन रहेंगे और इट इज़ मोर हेल्दी। तो ये एक, अ, प्रैक्टिकल सोल्यूशन नहीं हुआ कि हर कोई हमेशा हर जगह अवेलेबल नहीं होता है ऑर्गेनिक। सो, अ, अब ये तीन, अ, बेस्ट ऑप्शन है। अब मैं नेक्स्ट जो बताऊंगा आपको जिससे आप 95 टू 98% आपके, अ, pesticides क्लीन हो जाएंगे। तो इससे सबसे पहला स्टेप है, अ, विनेगर। विनेगर जो कि नॉन डाइल्यूटेड विनेगर है, ये डाइल्यूट करके पानी के अंदर डाल के फ्रूट्स को 15 मिनट तक रख देंगे। स्टडीज़ बताया गया है कि ये विनेगर मैक्सिमम वाट-, नॉर्मल वाटर से भी ज़्यादा pesticides को मारता है। नेक्स्ट नंबर पे आता है, इससे भी कुछ ज़्यादा pesticides को मार रहा है। देखिए, अ, विनेगर जो है एक्चुअली डाइल्यूटेड फॉर्म में हम लोग को मिलता है easily available, and non diluted form is very expensive, हम लोग को नॉर्मली मिलेगा नहीं वो। Diluted form is not as good as the non diluted form. तो ये उतना, इतना ही काम करेगा जितना नॉर्मल वाटर काम कर रहा है। तो सेकेंड ऑप्शन है, अ, सॉल्ट। आपके घर में, हर एक के घर में अवेलेबल है। सॉल्ट आप डालेंगे और वाटर में, और आपके फ्रूट्स एंड vegetables अंदर डाल देंगे। उसको आप एटलीस्ट 15 मिनट्स टू 20 मिनट्स रखेंगे, उसके बाद अच्छे से वॉश कर लीजिए। सॉल्ट नहीं रहना चाहिए आपके vegetables एंड फ्रूट्स के ऊपर। Now the top most option जो कि बेकिंग सोडा। ये बेकिंग सोडा इजीली अवेलेबल है, हर जगह मिल जाएगा।
जाएगा आपको और चीपर।
ये बेकिंग सोडा आप हर हमेशा अपने घर में रखिए और जब भी फ्रूट्स आते हैं आप टैप के नीचे फ्रूट्स को, vegetables को वॉश कर लीजिए थरोली। उसके बाद एक कंटेनर लीजिए, वो कंटेनर के अंदर आप पूरे फ्रूट्स डाल दीजिए, उसके अंदर वाटर डालिए। वाटर फिल होने के बाद आप 1 टू 2 टेबल स्पून ऑफ बेकिंग सोडा डालिए। डाल के उसको 15 टू 20 मिनट्स वैसे ही छोड़ दीजिए। 15 मिनट छोड़ने के बाद आप वापस लीजिए, रनिंग टैप में आप पूरे vegetables एंड फ्रूट्स वॉश कर लीजिए and they are ready to consume. तो इससे आपके ऑलमोस्ट 95 टू 98% pesticides clear it off हो जाएंगे। स्टडीज़ बता रही हैं कि even despite of having all this pesticides, fruits and vegetables are the best source. ये आपका बहुत ही अच्छी चीज़ है pesticides रहने के बावजूद भी। फिर भी मैं आपको आज इतना, अ, टिप दे दिया कि how to clean this pesticides easily. तो होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, अ, शेयर करिए ये चीज़। ये सिंपल है, लोगों को हेल्प करेगी। And do subscribe to our channel if you have not subscribed it and share this information with maximum people. Thank you.